दोस्तों, आपका स्वागत है रघू कृषि समाधान में। आज ऐसे टॉपिक पर बात करते हैं जिससे किसान अनजान है और हैरान है। जी हाँ, सही सुने आप, निमाटोड। इसको rootknotnimatod बोलते हैं। किसान मित्रों, निमाटोड के सूत्रकृमि बहुत सूक्ष्म होते हैं, जिन्हें सूक्ष्मदर्शी के द्वारा देखा जा सकता है। ये सूत्रकृमि जमीन में पनप जाते हैं, ज़्यादा तापमान होने पर अपनी वृद्धि तेजी से करते हैं। खुली फसलों की अपेक्षा polihouse में इसका प्रकोप बहुत ज़्यादा झेला जा रहा है। इसकी वजह है तापमान में अंतर। निमाटोड के सूत्रकृमि जमीन से फसलों व फलदार पौधों की जड़ों में प्रवेश कर जाते हैं, फिर जड़ों के अपने अंडे देते हैं, जिससे जड़ें फूल जाती हैं और गांठें बन जाती हैं, जिससे पौधों को पानी व भोजन मिलना बंद हो जाता है और हरे पौधे मुरझाने लगते हैं, फिर पीले पड़ जाते हैं, उनकी बढ़वार रुक जाती है और फल फूल नहीं आते या फल फूल आ चुके होते हैं तो झड़ना चालू हो जाता है, झड़ जाते हैं। कभी-कभी तो इतना प्रकोप हो जाता है निमाटोड का कि पौधों को उखाड़ कर निकालना पड़ता है। किसान भाई इसकी पहचान नहीं कर पाते हैं, पौधे मुरझाने लगते हैं या पीले पड़ने लगते हैं तो वे सामान्य फफूंद जनित रोग या पोषक तत्वों की कमी समझने लगते हैं और वे फफूंदनाशक दवाई और यूरिया, जायम पोषक तत्व देने लगते हैं जिनका कोई फायदा नहीं मिलता है। ये प्रमुख फसलों में सबसे ज़्यादा देखने को मिलता है, जैसे आलू, टमाटर, मक्का, मिर्च, अनार, मूंगफली व सभी बेल वाली फसलों में सबसे ज़्यादा ये जितने भी फलदार पौधे हैं, फलदार वृक्ष हैं, उनमें सबसे ज़्यादा देखा जाता है। आइए समेटे हैं इनकी पहचान करना। इनकी पहचान करने के लिए जड़ों को सबसे पहले ज़मीन से निकालकर साफ कर लें, पानी से धो लें अच्छे से। उसके बाद में देखेंगे हाथ घुमा के उन पे आराम से, तो जड़ों में गांठें बन जाती हैं, हल्की हल्की गांठें होती हैं। उसके बाद में फिर धीमे धीमे मोटी गांठें हो जाती हैं, नई जड़ों का फुटाव होना बंद हो जाता है। इस तरह से लोग इनकी पहचान कीजिएगा। आइए अब समझते हैं इसका इलाज के बारे में। अगर आप चाहते हैं रामबाण इलाज करना तो फसल बोने से पहले या पौध रोपाई करने से पहले वरटीसीलियम क्लामाडोस्पोरियम नाम की दवाई, जो कि मार्केट में आपको नेमाटो फ्री के नाम से आईपीएल कंपनी की मिल जाती है। ये मित्र फफूंद होते हैं जो ज़मीन में जाते ही ये सूत्रकृमियों पर चिपक जाते हैं और उनको धीमे धीमे करके ख़त्म कर देते हैं। आप ऐसा करना है, ये तैयार करने के लिए मैं एक विधि आपको समझा देता हूँ। आप वरटीसीलियम क्लामाडोस्पोरियम जो पाउडर आता है, इसको मार्केट से नेमाटो फ्री के नाम से ले आना। उसके बाद में गोबर की खाद लेना, सड़ी हुई अच्छी वाली, और उसको छाया में बिछा देना। खाद में इस पाउडर को अच्छे से मिला के रख देना एक हफ्ते के लिए। हर शाम को इसको पानी से भिगो देना। पानी से भिगोने के बाद में ये एक हफ्ते में तैयार हो जाएगी। इसमें ये जो मित्र फफूंद है वरटीसीलियम क्लामाडोस्पोरियम, इसकी संख्या बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगी। एक हफ्ते के बाद में ये इसे अपने खेतों में फेंक देना शाम के टाइम पे, और जुताई करने के बाद में फिर पानी चला देना। तो ये जो मित्र फफूंद है ये ज़मीन में नीचे चली जाएगी और निमाटोड के जो सूत्रकृमि होते हैं उनको जाकर नष्ट कर देगी। तो इससे आपको परमानेंटली सुरक्षित समाधान मिल जाएगा।
इसके बाद में दोस्तों, अगर आपकी खड़ी फसलों में निमाटोड हो चुका है तो वरटीसीलियम क्लामाडोस्पोरियम मित्र फफूंद को सिंचाई के माध्यम से जड़ों में चला दें, तभी आपको सुरक्षित उपाय कर पाएंगे। लेकिन ज़्यादा बेहतर होगा आप बुवाई या रोपाई से पहले इसका उपचार कर दें तो ज़्यादा सक्सेसफुल रहता है। कुछ बातों का विशेष ध्यान रखें, अपनी ज़मीन को खरपतवार मुक्त रखें, क्योंकि कुछ खरपतवार होते हैं जो कि निमाटोड को बढ़ावा देती हैं उनकी जड़ें, तो वो आपकी फसलों को तबाही करने में मुख्य योगदान निभाते हैं। तो खरपतवार मुख्य ज़मीन को रखें और सबसे मेन चीज़ है तापमान नहीं बढ़ने देना। बागवानी फसलों में गर्मी के समय किसान पानी लगातार आवश्यकता अनुसार जारी रखें, नहीं तो गर्मी के समय पे ज़मीन का तापमान ज़्यादा बढ़ जाता है, उस टाइम पे ये अपना प्रकोप बहुत ज़्यादा बढ़ा लेते हैं। प्रैक्टिकली चीज़ मैं बता रहा हूँ, अनार के बगीचों में हमने देखा कि गर्मी के टाइम पे लगातार जो किसान पानी चलाते रहे अपने ज़मीन में, उनके में निमाटोड नहीं हुआ, और जिन्होंने गर्मी के टाइम पे पानी देना बंद कर दिया उनके में सबसे ज़्यादा निमाटोड की शिकायत देखी गई है। दोस्तों, अपने सवाल व सुझाव के लिए हमें कमेंट कर सकते हैं। आप पहली बार आए हैं हमारे चैनल पे तो उसको सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं और लाइक और शेयर करना न भूलें।